हेलो मेरे प्यारे प्यारे विवेवर्स वेल्कम बैक टुए बास प्लोजेट कैसे हैं आप सब लोग तो आज मैं आप लोगों के लिए ये बिन साइद का कलेक्शन लेकर आई हूं प्रिंटेड है अब जैसे समर्स हैं तो बिन साइद बहुत जादा सेल होता है और रमजानों में तो इनकी बहुत डिबांड होती है तो हमेशा की तरह वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे मेरी गुदारिश है कि प्लीज मेरी वीडियो को लाइक शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी बैल आइकन को प्रेस करना ना भूलें तो चले फिर वीडिय यह कलेक्शन तो यह हमारा डिजाइन नंबर वन है अच्छा मैं यह बता दूं बिल्कुल प्योर लॉन है यह तो लॉन के लिए बिल्कुल भी आप परिशान नहीं है यह एकदम प्योर होती है यह लॉन ठीक है तो यह आप देख लिए इसका फ्रेंट और बैक इन्होंने अलग दियावा है ठीक है धाय मीचारी फैबरिक होता है पूरे सूट में तो यह देख लिए हमारा डिजाइन नंबर वन ठीक है तो यह पूरा आप देख लिए इस सब प्रेंटेड है जो आप देख रहे हैं पूरा यह कुछ बंधनी टाइप प्रेंट है लेकिन बड़ा यह खुबसूरत और बहुत प्यारा शेड है यह बहुत अच्छा प्रेंट लग रहा है तो यह पूरा प्रेंट देख रहे हैं ठीक है तो यह वाली जो चीज होती है तो पट्टी है साथ में तो यह आप कहीं भी लगा सकते हैं अब आप इसका मिडल पैनल चेक कर लिए इसमें कट में आया है यह वाला सूप ठीक है तो यह देख लें यह हो गई इसकी बैग इसकी बैग वाला पॉर्शन चेक कर लें ठीक है यह खुबसूरत सी बैग हो गई यह बैग का प्रेंट हो गया आप लिए चेक करा देती हूं पूरा थाइट मीटर फैब्रेग होता है यह स्लीव का फैब्रिक है ठीक है और यह हो गया प्योर लॉन में इसका बिल्पुल ट्राउजर धाइवी फैब्रिक है ट्राउजर में और धाइवी नीटर का दुपट्टा है तो यहाँ पर तो प्रिंट हो गया दुपट्टे का इस डिजाइन नंबर वन अच्छा में एक चीज़ बता दू हमेशा मेरे पास पिंसरीद के मल्टेपल डिजाइन अवेलेबल होते हैं पर यह जो सेट है मेरे पास लिमिटेड स्टॉक है और सिफ एक डिजाइन ही है एक पीस है मेरे पास जैसे यह है तो सिंगिल पीस ही मेरेगा दो तीन पीसेज नहीं होंगे तो यह लिमेटेड स्टॉक है तो जल्दी जल्दी फिर ओडर दे दीजेगा तो यह डिजाइन नंबर वन हो गया नेच्छा यह ही एक डूशेट में दिखाती हूं बंधिनी प्रिंट पे वही अब मैं आपको इसकी शर्ट दिखा देती हूं तिल के बहुत ही प्या खुबसूरत लगते हूं बिन सही बहुत ज्यादा कमफर्टेबल वाला फैब्रिक होता है यह देख लिजाए आप इसका प्रिंट ठीक है यह पूरा नेकलाइन वाला प्रिंट हो गया प्रिंटेड है कोई इंब्रॉडरी नहीं है प्लस जो लॉन यूज है की गई है इसमें जो प्योर लॉन बिल्कुल दीवी है तो यह पत्टिया देख लीजे क्योंकि बिनसाइद बालों ने भी अपनी दो रेंज निकाल दिया एक प्योर लॉन आती है ठीक है यह देख लिजे इसका बीच वाला प्रिंट मिडल पैनल का प्रिंट हो गया फिर मैं आपको दिखा देती हूँ इसका यह देख लिजे यह दामन वाला पोर्शन हो गया द सब्सक्राइब कर देख लिजे असमित और यह दामन वाला पोर्शन वाला पास्टेम सा इस अब दैक जायर को दिख लीच यह देख लीक के प्रेंट बलू शेड़ गया और यह हो गये nsकी स्लीव स्लीन बभी डेफिरेंट कि दीभी ही है गया और यह हो गई इसकी पट्टी वाली और यह हो गया प्योर लॉर में देखिए बिल्कुल ट्राउजर है डाइमीटर है प्लेन है इसलिए मैं ओपन करके नहीं दिखाती हूं अगर कुछ वर्क होता है या इंप्रॉडर है तो मैं दिखा देती हूं ठीक है तो यह हमारा डिजा अगया और पूरा धाइमीटर ही दुपट्टा है इसमें तो यह हमारा डिजाइन नंबर टू हो गया अग्या लेक्स यह दिखा देते हैं डिजाइन नंबर फी है यह हमारा अग्रें फेट है पहले तो देखिए इस पर भी आप स्टैंप देख लीचे ठीक है इस्टैंप ह हो गई सारी हे मेरे पास है मैं मेरे पास पास लिम टे टॉकaders ही होते है मेरे पास की कैप संब्स पास है बहुत जाए इसल होता है इसलिए इसकी डिजाइंस पता भी नहीं चलते कि कब आया और अप सहल हो गई पूरे तो यह देख लेकि इbtस अब शूरत बिल्कुल डिफरेंट प्रेंट दियावा है यह हो गया इसका फ्रंट यह फ्रंट का नेकलाइन वाला पॉर्शन हो जाएगा बाकी यह यलो है ठीक है यह यह चेक कर लीजे और इसका मैं आपको दिखा देती हो मिडल पैनल यह देख लें आप मिडल पैनल चेक कर इस अब बैख देती हो बैख चेक कर लें बैख बिल्कुल डिफरेंट फैप्रिक दियावा है इस टीक है फैबश टो नटी बैक वाला परिंट हो गया यह देखने में इसके बैक का प्रेंट हो गया कि बढ़ा कलरफूर सा सूट है बहुत खुब्सूरत लग रहे है यह यह देखलें यह भैक का दामन हो जाएगा और यह से lives है इसे तो मैं डाय मीटर होता है यह स्लीव से वहाई ह endured दिखिए लूंड में विलकुल ट्राउजर होता है उसमें नो नो द्सटांप हो गई our यह हो गया हमारा तो dum है अजर दो कम दूपत्त है यह देख लें कलर्स बड़े खुबसूरत हैं इसमें ठीक है यह हो गया हमारा दिजाइन नंबर त्री अब यह ब्लू शेड आगे डिजाइन नंबर फोर फ्लोरल प्रिंट के साथ और ट्राउजर इसकी प्रिंटिट दी भी है बड़ी प्यारी ट्राउजर है कि डिफ्रेंट सूट बिल्कुल डिफ्रेंट लुक देगा स्टेच होने के बार कि अधियों मैं आपको इसका प्रिंट पूरा ठीक है यह देख लिजाए आप इसकी कि यह फ्रंट चेक कर लिजिए इसका प्रिंट कर लिजिए यह हो गया फ्रंट वाला प्राड इसमें कोई नेकलाइन नहीं बनी भी है बस यह ऐसे ही फ्लोरल प्रिंट है बड़ा खुबसूरत बहुत ही प्यारा शेड है सूधिंग कलर जो कलर फुल है बहुत ज्यादा अच्छे कलर्स किये गए हैं तो यह देख लिजिए इसका फिर कि यह बैक का प्रिंटिड दामन हो जाएगा और यह का दामन बैक का दामन और यहां पर देखिए यह स्ट्याइयब है लेकिन वह कटी भी है आधी को कभी कई प्रेंटिग में कट जाती है और शीव दिखिए हैस में इसमें सीव अलक्से दी है यह देख लेचे फुल और बिल्कुल हट के देखिए खुबसूरा सा ट्राउजर है मैं एक बार इसको थोड़ा सा ओपन करके दिखा देती हूँ ताकि एक आपको अच्छा आइडिया हो जाए तो आप यह देख लिजे ट्राउजर बहुत ही प्यारा बिल्कुल डिफरेंट ट्राउजर है ओके देखने दुपट्टा इसका धाई मीटर का दुपट्टा है तो यह हमारा फोर्ट सूट हो गया अब त्री सूट हो रहते हैं अब नापको यह यहलो शेट दिखा देती हूँ गज्वें में यहलो कलर से बड़ा फुप्शुरा सा लगता है यहलो और ब्लैक है यह देखने प्रिंटिड यह देख लीजाए आप इसका फ्रंट ठीक है यह फ्रंट पोर्शन आप देख लें प्रिंटिड नेकलाइन प्रिंटीड है यह देखने मिडल वाला प्रिंट इसका और यह साइग में देखें पठ्टिया दीवी है अब मैं आपको इसका दामन वाला पोर्शन दिखा देती हूं तो यह दामन का प्रिंटलिया वही इन्होंने बैग का प्रिंट दिया वह है सैस convert ilES और यह ने बैग की ओर यह बैग की पटिक हो गई दावन के और यह हो गहीं स्लीव्स स्लीव्स की पट्टी हो गई है यह हो गया ट्राउजर चेक कर लिए ब्लैक में फुल फेब्रिक में ट्राउजर दिया है और यह है दुपट्टा इसका यलो ब्लैक शेड में बिद बिंज सहीद स्टैम्प यह देखें ओके तो पट्टा दिया है तो भीकुल हटके डिजाइन से सारे ही डिजाइन स्टेच होने के बाद बहुत अच्छे लगेंगे ठीक है यह होगे हमारा डिजाइन नंबर फाइव अब यह ग्रेइन चेड है यह दाइन नंबर सिक्स यह देखें है प्रेले तो यह स्टैम्प है ओके स्टैम्प दिखा देती हूं मैं उसके बाद में आपको सूट ओपन करके दिखा देती हूं यहां से इसका फ्रंट स्टार्ट होता है यह देख लिजे तो यह देख लिए आप इसका फ्रंट हो गया सूट का यह देख लिजे प्रिंटेट फ्रंट हो गया यह यह नेकलाइन वाला पोर्शन है और यह बड़े कलर्फुल कलर्स यूज किये गए है इसमें बड़े कलर्फुल सूट है और यह पट्टी दीवी है साथ में वैभाव मिड्ल पैनल चेक करा दिती हूं तो यह मिड्ल पैनल हा इसका मिडल पैनलक उसके बाद यह दामन है में दामन चेक कर लीजे तो यह दामन वाला पोर्शन हो गया दामन पक्रेंट चेक कर लें यहाँ पर देखी बिन साइद की स्टाम भी दी वी है और यह फ्रेंट कि प्रेंट से यह हो गया एक निलेती पर देख लिए धामक की पट्टि अब मैं स्लीव दिखा देखती हूं से चैक कर लीजए जाहिए अले देखनें स्की स्वीव स्वीव स्वीं स्वीव का प्रaldo दिया वे फुल फैबरिक में ट्राउजर है और धाय मीटर का दुपट्टा कर तो देखना यह वो गया दुपट्टा दाइमीटर का बड़ी लंबे चौड़े तुपट्टे आते हैं नमाज के दुपट्टे होते हैं तो यह देखनें तो यह हो गया हमारा सेकंड लास्ट दिजाइन बस एक दिजाइन और लेफ तो भी चल्ड़ी पिलिश कर देते हैं यह यह है डिजाइन नंबर सब्सक्राइब सारे ही बड़ी कलरफूल से डिजाइन से और गर्मियों में बड़े खुबसूरत लगते हैं कलर्स तो यह देख लिए नेकलाइन वाला पोर्चन है बागी सब प्रिंट है पूरा ही प्रिंट दिया हुआ है और यह इसकी पट्टियां दीवी है साइड में तो प्रिंट यह देख लिए इसका मिडल पैनल मिडल पैनल दिया है यह देख लिजे इसका दामन यह दामन वाला पोर्चन हो गया अब मैं आपको इसकी बैक दिखा देती हूँ पैक का भी प्रिंट सेम है तो यह बैक का प्रिंट चेक कर लिजे ठीक है मिडल पैनल बैक का दामन हो गया दामन चेक करनें बैग का और ये हो गई स्लीव इसकी प्यूर लॉन में देखे ट्राउजर दिया वा है फुल फैबरिक है और सेम जिस प्रिंट में शॉर्ट है उसी प्रिंट में उने ये दुपट्टा दिया है विद कलरफुल प्रिंट ये देखे लिए यहां बिन सईद का स्टैंप दिया वा है ये देख लें पूरे बड़े लंबे चौड़े दुपट्टे आते हैं ये हो गया हमारा दुपट्टा इसका धाई मीटर का तो ये थी हमारे आज के टोटल डिजाइंस तो जल्दी-जल्दी मुझे बुकिंग दे दीजेगा लिमेटेड स्टॉक है रमजान के लिए ईद के लिए ये बेस्ट कलेक्शन है तो अगर आपको मेरा ये कलेक्शन अच्छा लगा हो तो इस वीडियो में कमेंट करके जरूर बताएं मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करें चलती हूँ दौाओं में याद रख रखिएगा इंशालला फिर लोड कराऊंगी जबरदर्स और घजब कलेक्शन के साथ बाए